राधे एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ गाइस। आप सभी का welcome है मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। तो भाई सुबह के बजे है छः और मैं उठ गई हूँ। उठने के बाद जो मेरे दिन की शुरुआत होती है ना, अपने बाबा का बहुत प्यारा सा चेहरा देखकर तब मैं अपने दिन की शुरुआत करती हूँ। तो यहाँ पर बाबा को प्रणाम किया, उसके बाद मैंने यहाँ पर मयंक को भी उठा दिया था। मयंक मेरे साथ ही उठ गए थे। मयंक आज बिल्कुल भी मन नहीं था स्कूल जाने का, क्योंकि घर में चार बच्चे हैं और चार में से जो तीन बच्चे हैं ना वो स्कूल नहीं जा रहे हैं, सैटरडे छुट्टी कर रहे हैं। तो मयंक ने बोला कि मम्मा मेरा भी बिल्कुल मन नहीं मन नहीं है। तो इसलिए मैंने मयंक से पूछा कि मयंक आपके लिए मैं जो आप बोलोगे ना ब्रेकफास्ट मतलब लंच में, ब्रेकफास्ट में मैं वही बनाऊंगी, लेकिन आपको स्कूल तो जाना पड़ेगा। तो बोला ठीक है मम्मा मैं रेडी हो जाता हूँ, आप मेरे लिए पास्ता बना दो। तो भाई यहाँ पर मैंने फटाफट से मसाला रेडी किया और अनियन वगैरह कट करने के बाद एक साइड रख दिया मैंने पास्ते को बॉईल होने के लिए, क्योंकि मयंक का मन नहीं था और मुझे ब्रेकफास्ट में और लंच में उसी की चॉइस की चीज़ बनानी थी जिससे वो थोड़ा खुश हो जाए। तो भाई यहाँ पर हमारा फटाफट से पास्ता भी बॉईल हो गया था, मसाला तैयार हो गया था। इसको सबको बहुत अच्छे से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद सारे इसमें डाले मैंने बेसिक मसाले और मसालों के साथ साथ मैंने इसमें डाली थोड़ी सी टमाटो केचप। और वैसे तो मेरा बेटा स्कूल जाने के लिए कभी ना नुकर नहीं करता, मना नहीं करता, बट पता है रात में ऐसा हुआ, ये लोग शादी में गए थे और बहुत लेट शादी में से आए, तो इसलिए उसका मन नहीं था। सभी लोगों ने, बच्चों ने प्लानिंग कर रखी थी कि हम लोग कल स्कूल नहीं जाएंगे। तो मयंक ने भी सोच लिया कि मैं स्कूल नहीं जाऊँगा, बट उसका आज कोई टेस्ट था तो मैंने इसलिए उसको यहाँ पर भेज रही हूँ। तो थोड़ी सी हेल्प कर देती हूँ उसको रेडी करने में। मयंक का लंच पैक कर देते हैं और बस गाइस अब मयंक को नहाने में और तैयार करने में मुझे थोड़ी सी उसकी हेल्प करनी पड़ती है, क्योंकि अभी वो बहुत छोटे हैं। तो भाई मयंक का लंच पैक हो गया था और इधर मैं रूम में आई। तो वैसे तो मैंने यूनिफॉर्म वगैरह पहनाई, बट मयंक का ना आज मुंह बना हुआ था बिल्कुल, क्योंकि उसका मन ही नहीं था स्कूल जाने का। और आप इन दोनों को देख सकते हो, उधर कनक हमारे रूम में सोई हुई है। तो थोड़ा बच्चे का मन ये होता है ना कि हाँ देखो ये सारे बच्चे रेस्ट कर रहे हैं, सो रहे हैं और मेरे को स्कूल जाना है, तो इसलिए मयंक थोड़े से आज उदास थे। तो मैं मयंक को ही बोली थी, मैं मैंने आपकी चॉइस का आज लंच वगैरह बनाया है, तो आप ना हैप्पी हैप्पी होकर स्कूल जाओ। तो बस मयंक को यहाँ पर ये देखो मैडम का, ये यहाँ पर हमारे रूम में सो रही है। वही मयंक रेडी होकर कर रहे थे ब्रेकफास्ट और यहाँ पर मैं बनाने जा रही हूँ लेडी फिंगर की सब्जी। जो ये भिंडी होती है, भिंडी क्या कोई भी कटने वाली सब्जी होती है ना, इनको पहले ही कट करके रख लो ना, तो इनको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और भिंडी मैंने रात में ही कट करके रख ली थी। तो बस अभी मुझे इनको फटाफट से बनाने हैं। अनियन कट की और मसाला तैयार किया और बना दी है भिंडी। तो तो अभी जैसे ही मयंक ब्रेकफास्ट करेंगे तो इसके पापा इसको स्कूल छोड़ने के लिए जाएँगे। तो जैसे ही ये लोग स्कूल छोड़ने के लिए जाते हैं तो मेरी कोशिश रहती है कि मैं किचन के काम से बिल्कुल फ्री हो जाऊँ, क्योंकि ना जैसे ये आते हैं स्कूल छोड़ने के बाद फिर हम लोग आधा आधा कप चाय पीते हैं और वो चाय हमारी ऐसी होती है कम से कम आधा पौना घंटा हम लोग बातें करते रहते हैं और आराम से चाय पीते रहते हैं। तो इसलिए ना थोड़ा टाइम लग जाता है। तो मेरी कोशिश रहती है कि मैं मतलब उनके आने से पहले अपने किचन का सारा ही काम कर लूँ। तो भाई विंटर सीज़न में तो सब्जियों के हमारे पास इतने सारे ऑप्शन रहते हैं ना, इतनी सब्ज़ियाँ आती हैं मार्केट में, सच में पत्तेदार सब्ज़ियाँ, हरी सब्ज़ियाँ बहुत ही ज़्यादा, बट इनको कट करने में ना थोड़ा टाइम लग जाता है। और भिंडी की सब्ज़ी के साथ जो मैं आज बनाने जा रही हूँ, अजवाइन वाले पराठे बनाऊँगी, मतलब आटे में अजवाइन वगैरह गूँथ के तब मैं पराठे बनाऊँगी। सब्ज़ी के साथ साथ मैंने एक साइड चाय भी बनने के लिए रख दी थी और यहाँ पर हमारी सब्ज़ी भी बनकर मतलब बन रही है और उधर हमारी चाय भी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो गैस का लोग बंद कर देते क्योंकि अभी पतिदेव जाएँगे मैं इनको छोड़ने के लिए और उसके बाद हम लोग पियेंगे आधा आधा कप।
चलो बाय बाय। बाय। भगवान जी का करना। आप करो बाय बाय। पैदल जाओगे? बाय।
तो देखिए भाई, सब्ज़ी में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, भिंडी की सब्ज़ी फटाफट बन जाती है। और जैसे ही मैं मयंक को गेट तक छोड़ कर आई, उसके पापा को उसको छोड़ने के लिए गए हैं, तो सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो गैस का लो बिल्कुल बंद कर देते हैं और इधर मैं गूँथ लेती हूँ आटा। आटे में मैंने थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ा सा नमक डाला क्योंकि मुझे पराठे बनाने थे आज अजवाइन के। और बस यहाँ पर आटा वगैरह गूँथने के बाद हमारा आटा बहुत अच्छे से गूँथ चुका है, आप लोग देख सकते हैं अजवाइन है इसमें थोड़ी सी। और अभी मैं करती हूँ चाय, अब हम पियेंगे आराम से चाय। थोड़ी देर रेस्ट करूँगी क्योंकि मैं कंटिन्यू छः बजे से मुझे आठ बज जाते हैं किचन में काम करते करते, तो इसलिए ना जब मैं चाय पीती हूँ ना तो आराम से मुझे आधा पौना घंटा हो जाता है, उसके बाद ही मैं अपने जो आगे के काम बाकी के काम है वो शुरू करती हूँ। तो चलिए गाइस चल दे देते हैं हस्बैंड जी को चाय और पीते हैं आराम से। और सर्दियों के मौसम में चाय भी ना एक अमृत समान है, सही में यार मिल जाए ना।
तो गाइस ठंडा इतना ज़्यादा हो रहा है और पूरा पौने दो घंटे किचन में काम करने के बाद अब पी रहे हैं हम लोग चाय। सुबह के बजे अभी आठ, तो चाय पी लेते हैं। पतिदेव कर रहे हैं ऑफ़िस जाने की तैयारी और उसके बाद नहा कर पूजा पाठ थोड़ी सा।
तो गाइस चाय वगैरह पीने के बाद मैंने डस्टिंग वगैरह की और उसके बाद मैं चली गई नहाने के लिए। नहाकर आई, पूजा पाठ की, ब्रेकफास्ट किया, उसके बाद मैंने एक रील शूट की। उसके बाद ना मतलब बहुत सारे काम थे जो पेंडिंग पड़े हुए थे, मैंने वीडियो शूट ही नहीं की। ये शाम का टाइम है, आज से हमारे घर में लग चुके हैं पेंटर और हमारा घर ना काफ़ी बड़ा है, तो जो पेंटर लगे हैं सबसे ऊपर होल से लगे हैं। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं हॉल की क्या हालत है और ये बहुत प्यारा सा हॉल है गाइस, जहाँ पर हमारे छोटे मोटे से फ़ंक्शन होते रहते हैं, जैसे हमारे एनिवर्सरी सेलिब्रेशन, बच्चों का बर्थडे वगैरह हम लोग यहीं पर सेलिब्रेट करते हैं। तो अभी मैं ऊपर टेरिस पर आई हूँ क्योंकि पेंटर लोग जा चुके हैं और आज अब ना ऐसे ही होगा, डेढ़ दो महीने तक ऐसे ही होगा। ये लोग जब जाएँगे तभी हम लोग कपड़े वॉश करेंगे क्योंकि अभी सबसे पहले इन लोगों ने ऊपर से ही शुरुआत की है। तो भाई अभी तो मतलब जब तक ऊपर का काम होता है तब तक तो ऐसे ही होगा, बाद में देखते हैं जब नीचे ये लोग जाएँगे। तो यहाँ पर मेरे कपड़ों की धुलाई हो रही है। धुलाई करने के बाद मुझे जाना है मार्केट, कुछ सामान लेकर आना है। तो हस्बैंड जी भी ऑफ़िस से आ गए थे, चाय वगैरह हम लोगों ने शाम की ले ली थी, मैं ऊपर ही लेकर गई थी। तो अब निकल गए हम लोग मार्केट, और मार्केट में मुझे अपना कुछ पर्सनल सामान लेकर आना, काफ़ी दिन से सोच रही थी मैं मार्केट जाने के लिए, बट बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था। तो चलिए गाइस चलते हैं मार्केट, और इतना ज़्यादा ठंडा लग रहा है मेरे को तो बहुत ही ज़्यादा। और मार्केट में पहुँचे तो देखा सैटरडे मार्केट लगती है यहाँ पर, तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी गाइस। और हस्बैंड जी बोले सैटरडे मार्केट लगी हुई है, चलो छोले भटूरे खा लेते हैं। मैंने कहा चलो ठीक है खा लेते हैं यार, बहुत अच्छे लगते हैं यार यहाँ के छोले भटूरे, सच में बहुत ही यम्मी लगते हैं। तो हमने भी एक एक प्लेट छोले भटूरे खा लिए। भटूरे ना बहुत छोटे छोटे से होते हैं, आपको प्लेट में बड़े लग रहे होंगे बट बहुत छोटे छोटे होते हैं, लेकिन बहुत ही टेस्टी होते हैं। साथ में जो मिर्च का, गाजर का और मूली का और ये साथ में प्याज के लच्छे जो अचार देते हैं ना, वो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। भटूरे तो हम लोगों ने खा लिए थे, बट जब इस टाइप का कोई चीज़ होती है ना, डिनर वगैरह करते हैं मेरे हस्बैंड, तो उनको आदत है कुछ मीठा खाने का। अब यहाँ पर तो क्या मीठा था, तो हम लोग पहुँचे अग्रवाल स्वीट्स पर और हम लोगों ने यहाँ पर लिया स्पंज रसगुल्ला। ये स्पंज रसगुल्ला एक ही लिया था, बट काफ़ी इसका साइज़ बड़ा था और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा था, था। तो मैं इनसे पूछ रही थी कि आज ये किस बात की आप लोग मतलब ट्रीट दे रहे हो, तो बोले आज हमारे घर में पेंटर लगे हैं ना, तो इसलिए आप तुम्हारी दावत कर रहा हूँ। यहाँ पर पहले छोले भटूरे, अब रसगुल्ला खाओ। यहाँ पर हस्बैंड जी ने पेमेंट कर दी थी और पेमेंट करने के बाद आप लोग देखिए सैटरडे मार्केट ना काफ़ी बड़ी लगती है गाइस। और मार्केट में शॉपिंग वगैरह करने के बाद जो मुझे अपना सामान लेकर आना था, हम लोग घर पर आ गए। और घर पर आने के बाद मेरे पतिदेव ने बनाई स्वीट्स। अब स्वीट्स में सारे जो ड्राई फ्रूट, नट्स वगैरह सबको बहुत अच्छे से बारी बारी से घी में रोस्ट किया और रोस्ट करने के बाद इनका एक पाउडर बना लिया, क्योंकि पिछली बार जब हम लोगों ने ये इस टाइप की मिठाई बनाई थी तो उसमें ना इन्होंने ड्राई फ्रूट ज़्यादा बारीक नहीं किए थे और वो मम्मी से बिल्कुल भी नहीं खाए गए थे, क्योंकि मम्मी के दांत मतलब है ही नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा कम, बहुत ही कम है, तो इसलिए उनको थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो इस बार इन्होंने सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से रोस्ट करने के बाद एक पाउडर बना लिया। और पाउडर बनाने के बाद जो आज बनाने जा रहे हैं हम लोग बना रहे हैं मिठाई गुड़ की, जैगरी की जो होती है, क्योंकि विंटर आ चुका है और गुड़ अच्छा आ चुका है मार्केट में। अब हम लोग स्वीट्स बनाने की तैयारी कर ही रहे थे, बच्चे बोले हमें तो बहुत तेज भूख लग रही है, तो भाई हम लोग तो भटूरे खाकर आए थे, हमें तो भूख नहीं थी, तो इसलिए मैंने बच्चों के लिए एग की भुर्जी होती है ना वो बनाई, साथ में बनाई गर्मा गर्म चपाती। इधर हस्बैंड जी दूसरी साइड बना रहे थे, अपनी स्वीट्स की तैयारी कर रहे थे मिठाई वगैरह बनाने की। तो भाई ये किनी है, इसको भी घी में अच्छे से रोस्ट कर लिया है और मैंने बना दिया बच्चों के लिए डिनर फटाफट से। और इधर बच्चे फटाफट डिनर कर रहे हैं, उसके बाद हम लोग मिलकर बनाएँगे मिठाई। और डिनर तो हो गया था, तो चलिए फटाफट से यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला और जो जैगरी होते हैं ना उसके छोटे छोटे से टुकड़े कर लिए हैं, मतलब उसको फोड़ लिया थोड़ा सा और इसको डाल दिया। इसका बना लेते हैं हम लोग मतलब क्या बोलते हैं चाशनी। और इसको मेल्ट होने के बाद ये सारे जो आप लोग देख रहे थे अभी ड्राई फ्रूट जो इन्होंने मिक्सी जार में डालकर सबका पाउडर बना लिया है, तो बस वो ही डालेंगे। अब यहाँ पर हमारी चाशनी बनकर बिल्कुल तैयार थी, एक तार की हमें चाशनी बनानी थी।
और इधर मैं बहुत अच्छे से मिक्स करती जा रही थी, बहुत जल्दी जल्दी करना था क्योंकि गुड़ ना बहुत जल्दी से जम जाता है। तो बस यहाँ पर फटाफट से सारे ड्राई फ्रूट डालकर यहाँ पर जमा दिए हैं हम लोगों ने मिठाई, बर्फ़ी। अब जब ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी, उसके बाद हम करेंगे मतलब इसकी कटिंग करेंगे। तो चलिए गाइस, कैसे लगी आपको वीडियो? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। राधे राधे।